आपका स्वागत है आपके अपने YouTube channel में। आए आज हम चलते हैं श्री खाटू श्याम जी मंदिर राजस्थान के सीकर जिले में स्थित है और इसे राज्य के सबसे महत्वपूर्ण तीर्थ स्थलों में से एक माना जाता है। राजस्थान में खाटू श्याम के मंदिर पहुंचने के लिए सड़क और ट्रेन के माध्यम से आसानी से पहुंचा जा सकता है। मंदिर का निकटतम रेलवे स्टेशन रींगस जंक्शन है, जो मंदिर से लगभग सत्रह किलोमीटर दूर है। खाटू श्याम जी घटोत्कच के पुत्र बर्बरीक के अवतार हैं। युद्ध के बाद श्री कृष्ण ने बर्बरीक के सिर को वरदान स्वरूप देकर रूपावती नदी में बहा दिया। एक बार कलयुग शुरू होने के बाद सिर को राजस्थान के खाटू गांव में एक ऐसे स्थान पर दफनाया गया था जो कलयुग शुरू होने तक अदृश्य था। ये तब था जब एक गाय दफन स्थल को पार कर रही थी कि उसके थनों से अनायास ही दूध निकलने लगा। हैरान गांव वालों ने उस जगह की खुदाई की तो दफन सिर सामने आ गया। खाटू के तत्कालीन राजा रूप सिंह चौहान को एक सपना आया जिसमें उनसे सिर को एक मंदिर के अंदर स्थापित करने के लिए कहा गया। ये तब था जब मंदिर बनाया गया और उसके अंदर सिर स्थापित किया गया। मंदिर के पास एक पवित्र तालाब है जिसे श्याम कुंड कहा जाता है। ऐसा कहा जाता है कि यही वह स्थान है जहां से खाटू श्याम जी का सिर प्राप्त हुआ था। भक्तों के बीच एक लोकप्रिय धारणा यह है कि इस तालाब में डुबकी लगाने से व्यक्ति अपनी बीमारियों से ठीक हो सकता है और उसे अच्छा स्वास्थ्य मिल सकता है। भक्तिभाव से भरे लोगों का तालाब में डुबकी लगाना कोई असामान्य दृश्य नहीं है। ये भी माना जाता है कि हर साल आयोजित होने वाले फाल्गुन मेला महोत्सव के दौरान श्याम कुंड में स्नान करना विशेष लाभकारी होता है।